परमाणू के नाभिक की खोज, सरुप्रथम एक रेडियेक्टिव तत्त से निकले, धनाविशित कणों की किर्णों को एक स्पूर्दिप्त परदे पर भेजने पर, स्पूर्दिप्त परदे में चमक उत्पन्न हुई, जहां इस किरण के मार्ग पर अत्यंत पतला स्वन पत् पत्र से टकरा कर कुछ कण किनारों की तरफ विचलित हुए, कभी-कभी कुछ कण सीधे पीछे की ओर वापस विचलित हो गए, परंतु अधिकांश कण स्वन पत्र के आर पार हो गए, इसके आधार पर व्यज्यानिकों ने निश्कंश निकाला की परमाणू का अधिकांश भाग खाली होता है, परंतु चुकी कुछ कण विचलित हो गए, अता निश्यत रूप से परमाणू के केंद्र में धना विशीत भाग उपस्तित है, जिसे उन्होंने नाभिक का नाम दिया